आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solutions पाओ। Download now.
Combustion of CH4 that is methane at constant volume is measured in a bomb calorimeter. Bomb calorimeter क्या होता है? जिसमें हम हीट मेजरमेंट करते हैं उसी को हम कहते हैं bomb calorimeter. At 298.2 kelvin and found to be minus eight eight five three eight nine joule per mole per, uh, joule per mole. Find the value of enthalpy change. Basically जब हमने हीट मेजर की तो हमें क्या मिली वो क्यू, हीट मतलब Q, minus eight eight five three eight nine joule per mole. हम इसको किसमें कन्वर्ट कर सकते हैं? हम इसको कन्वर्ट कर सकते हैं किसमें? किलो जूल पर मोल में। तो क्या आ जाएगी? Minus eight eight five point three eight nine kilo joule, kilo joule mole, kilo joule per mole में आ जाएगी ये। अब ये किलो जूल पर मोल में आ गई हीट हमारी। अब हमारी हीट किलो जूल पर मोल में आ गई तो हमें पता है delta U is equal to क्या होता है, क्यू प्लस डब्ल्यू। अब वर्क डन क्या होता है, माइनस में P external delta V, P external delta V. अब डेल्टा वी मतलब चेंज इन वॉल्यूम, और हम किस पे कर रहे हैं, कांस्टेंट वॉल्यूम पर, डेल्टा वी जीरो, तो मतलब, मतलब वर्क डन जीरो। तो डेल्टा यू हमारा किसके बराबर हो जाएगा, क्यू के बराबर हो जाएगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। डेल्टा यू हमारा क्यू के बराबर हो गया। अब, अब डेल्टा यू क्यू के बराबर हो गया तो डेल्टा यू हमारा क्या लिख सकते हैं हम, डेल्टा यू को minus eight eight five point three eight nine kilo joule per mole लिख सकते हैं हम डेल्टा, डेल्टा यू को। अब जो है, अब हम रिएक्शन लिख लेते हैं कंबशन ऑफ मीथेन का। C H four plus O two oxygen के साथ रिएक्शन होगी, क्या बनेगा हमारे पास, C O two gas plus two H two O liquid. इसको वि-, अ, इसको बैलेंस कर लेते हैं तो यहाँ पर टू आ जाएगा, तो ये हमारी बैलेंस हो गई। तो अब जो है हमें निकालनी है enthalpy change, मतलब डेल्टा एच की वैल्यू निकालनी है हमें। तो डेल्टा एच की वैल्यू कैसे निकालेंगे हम, बहुत सिंपल है। हमें पता है डेल्टा एच क्या होती है, delta U plus delta U plus delta R T delta N G. ये इक्वेशन लगानी है हमें यहाँ पे, बहुत इंपॉर्टेंट इक्वेशन है, याद रखनी है हमेशा ये इक्वेशन, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट इक्वेशन है। तो जो डेल्टा एन जी है वो क्या है यहाँ पे, जो डेल्टा एन जी होगा वो हमारा क्या होगा, summation of stoichiometric coefficient of gaseous product minus summation of stoichiometric coefficient of gaseous reactant, ठीक है जी। तो अब यहां पर क्या होगा, इस delta N G, delta N G की जो वैल्यू आएगी वो क्या आएगी हमारे पास, 1, क्योंकि एक है यहां पर गैसियस रिएक्टेंट, बाकी वो तो लिक्विड है हमारे पास, माइनस टू, ये भी gaseous, two plus one three minus three, that is minus two. Delta N G की वैल्यू आ गई। सिंपली फॉर्मूले में पुट कर देंगे अब, minus eight eight five point three eight nine plus R क्या है हमारे पास, टेम्परेचर कितना है, two ninety eight point two into two ninety eight point two into, अब हमारे पास आर की वैल्यू क्या रखेंगे, eight point three one four joule per mole per kelvin में, तो टेन की पावर माइनस थ्री कर देंगे क्योंकि किलो जूल में चाहिए हमें, इनटू डेल्टा एन जी क्या, माइनस टू। तो जब हम इसको सॉल्व करेंगे, जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा हमारे पास, जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा, minus eight ninety point three four kilo joule per mole. यही हमारी क्या आ गई, delta H of this reaction. ये हमारी क्या आ गई, डेल्टा एच आ गई। तो जो इंपॉर्टेंट चीज है वो ये है कि हमें एक तो ये फॉर्मूला याद रखना है और डेल्टा एन जी क्या है ये याद रखना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400 400 400 पर।